हसीना गोरी है। मेरे अंदर का लौंडा है ना, वो, वो कभी मरता नहीं है। ऐसा नहीं है कि रात के दो बजे माता जी की भी तबीयत खराब हो रही है तो नहीं, माता जी की तबीयत के लिए तू छोटा भाई खड़ा हो जाएगा, मैं जाके शूट कर लेता हूँ। ऐसे है तो उसको गंजा ऐसे ही बोल दिया जाता है, कालू ऐसे ही बोल दिया जाता है, मोटे, वो नॉर्मल है, बहुत नॉर्मल है।
हम्म हम्म।
अंग्रेजों को उपले बेचते हैं, किसी को कुछ करते हैं, प्रधान की लड़की के ऊपर क्रश आ रखा है, पूरे टाइम यही करते हैं। वो भी किया मैंने।
एक मार्च 2017 पहली वीडियो, उसके पहले डबिंग, और सात साल का ये सफ़र हो गया।
जी जी।
इस सफ़र में बदलाव कितना आया है, खास तौर से यूट्यूब के कंटेक्स्ट में मैं पूछ रहा हूँ।
आप यूट्यूब के कॉन्टेक्स्ट में या मेरे पर्सनल जीव, जीवन में?
आपके पर्सनल पहले यूट्यूब तो बाद की बात है,
<laughs> मैं थोड़ा सा ठहराव आया है मेरे अंदर जीवन में। मैं ए, मेरे अंदर का लौंडा है ना, वो वो कभी मरता नहीं है। तो मैंने उस लौंडे को थोड़ा से दिन के लिए ठस किया है कि तू पहले तू थोड़ा शांत हो जा, क्योंकि वो लौंडा एकदम से उसमें पेशेंस बहुत कम है, उसको बहुत काम करना है, उसको कुछ भी नहीं दिखाई देता, उसको भागना है, चीज़ें पकड़नी है, फटाफट कुछ करना है लाइफ में कुछ ऐसे। लेकिन मुझे लगा कि उस लौंडे को थोड़ा बिठा के ना, थोड़ा बैठ के, थोड़ा प्रभु के करीब जाके, परिवार के करीब जाके काम करेंगे, उतना ही काम वैसे ही करेंगे, लेकिन अभी हल्का सा ठहराव से करेंगे, आराम से करेंगे, भगदड़ नहीं है। ऐसा नहीं है कि रात के दो बजे माता जी की भी तबीयत खराब हो रही है तो नहीं, माता जी की तबीयत के लिए तू छोटा भाई खड़ा हो जाएगा, मैं जाके शूट कर लेता हूँ। पहले ऐसे बहुत था, पहले ऐसे बहुत था कि अगर घर में कोई काम है, अरे सुमित तू कर ले या सुबह तू कर ले, छोटे भाइयों को दे दिया, मैं काम कर रहा हूँ, मैं काम कर रहा हूँ। अब वो कुछ वर्षों से खत्म हो गया। मैंने कहा नहीं यार, सब चीजों को बराबर समय देंगे।
तो अकेले ही अकेले दौड़ते रहेंगे।
हाँ मतलब प्रभु साथ में है, वो वो चला रहे, वो वो चला रहे हैं, उन्हीं के हम दिशा निर्देशों पर चल रहे हैं।
वो तो सबके साथ, वो तो सबके साथ में है। अच्छा, अब यूट्यूब के संदर्भ में पूछ रहा हूँ, क्या फील करते हैं इस सात साल के सफ़र में?
कंटेंट वाइज मैंने अपने आप को बहुत बदलाव में पाया है। पहले मैं ऐसा लगता है कि पहले जिस तरह का मैं ह्यूमर दे देता था वो अब मैं चाहकर भी नहीं दे पाता हूँ। उसके पीछे बहुत कारण आ जाते हैं, जिम्मेदार हो गया हूँ मैं।
जी, क्या क्या?
जैसे कि आ, आ, मैंने अपनी वीडियोस में मैं कई बार ऐसे कह देता था, ओए चश्मिश,
हम्म,
ऐसे। तो मेरा एक दोस्त था, वो एक दिन बड़ा रोया मेरे पास बैठ के। उसने मुझसे कहा कि, मैं कहा कैसे परेशान है, क्या बात हुई? कह रहा यार भाई बताओ, मेरी तीन साल की बच्ची को चश्मा लग गया यार, तो मैं बड़ा मुझे दुख है यार, उसकी आई साइड अभी से इतनी वीक हो गई है। तो मुझे लगा कि यार ये तो कितना सेंसिटिव टॉपिक है, मतलब कि इंसान मतलब कितना महसूस कर रहा है वो इस बात को। और हम तो अपनी वीडियोस में हंसी मजाक में ये कहते थे, अबे वो चश्मे, अबे वो ये, तो बस ये एक मेरे अंदर जिम्मेदारी आ गई है।
चेंज, चेंज आ गया।
हाँ, ये चेंज आया है और वो मैं जानबूझ कर लाया। मैं वो ह्यूमर आज भी बना सकता हूँ, क्योंकि हम आते उस घर से हैं ना जिसमें मुझे बोला, आदमी ऐसे है तो उसको गंजा ऐसे ही बोल दिया जाता है, कालू ऐसे ही बोल दिया जाता है, मोटे, वो नॉर्मल है, बहुत नॉर्मल है है ना।
हम्म हम्म हम्म।
ऐसे कहते थे अबे क्या है, भैंसा सा लग रहा है, ऐसे बहुत नॉर्मल है। लेकिन मुझे समय के साथ पता लगा यार आदमी के इनके साथ अपने विचार भी जुड़े होते हैं, आदमी को बुरा लग जाता है अब तो, क्योंकि आदमी भी धीरे धीरे इमोशनली वैसा होता जा रहा है ना कि यार ऐसे बात बोल दिया वो। तो मैं कोशिश करता हूँ किसी के सेंटिमेंट्स किसी पर पर्सनल वो ना करूँ। अब जैसे मेरा एक डायलॉग था कि कि ना फूफा हमारे सांसद, ना चाचा हमारे विधायक, नायक नहीं हमें खलनायक। तो इट्स ओके, बढ़िया बात है, आदमी गर्व महसूस कर रहा है। लेकिन एक तरफ वो बोल रहा है हसीना गोरी है, घर पे रखी पैसान की बोरी है, पैसान की बोरी है ठीक है, लेकिन ये जो जा रहा है ना हसीना गोरी है, यहां पर मुझे लगा कि यार नहीं, ये थोड़ा सा मतलब मैं ये क्या कह रहा हूं, मतलब कि हसीना गोरी है, है ना, मतलब रंग की बात आ रही है कुछ उसकी बात, तो ऐसे आदमी बस थोड़ा सा मैच्योर हो जाता है अपने आप में, उसको लगता है नहीं यार और रास्ते ढूंढ लेंगे, तो वो रास्ता ढूंढा, अब हम अंग्रेजों को उपले बेच रहे हैं।
यहाँ पे। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि ऐसे यूथ जो है ये सोचने लगे हैं कि थोड़ा कॉमेडी वाला टच कम होता जा रहा है, ज़्यादा सीरियस होते जा रहा है, हैं?
नहीं, वाप, वापस ला देंगे सर, उसमें तो कोई समस्या ही नहीं है।
हाँ,
अभी नीचे इंटरव्यू दे रहे थे तो सर बात तो कर रहे थे कि यार तुम तो अंग्रेजों को अब उपला बेच रहे हो, तो सर ऐसे ले आएंगे।
हाँ, अच्छा।
तरीके अपने पास एक हज़ार हैं, ये उम्र तो सर है ही, हम तो रोजाना लोगों में ही बैठना है, लोगों से ही मिलना है, लोगों से ही प्यार है। और अगर ह्यूमर आपका कम भी हो रहा है और आप सीरियस कंटेंट बनाकर लोगों को एक्साइटेड कर रहे हो, लोगों को इंस्पायर कर रहे हो, वो मैं हर एक चीज़ करना चाहता हूँ सर। जैसे मैंने एसएससी वेब सीरीज़ करी तो मैंने बहुत इंटेंस एक्टिंग करी उसमें। फिर मैं अगली वीडियो गांव का युवा नेता ले आया जिसमें पूरी कॉमेडी है, तीन उत्पाती बच्चे गांव के, धुआं ठा रखा है पूरे गांव में, अंग्रेजों को उपले बेचते हैं, किसी को कुछ करते हैं, प्रधान की लड़की के ऊपर क्रश आ रखा है, पूरे टाइम यही करते हैं, वो भी किया मैंने और एकदम से भजन कर दिया। तो वर्सेटाइल है सर, मुझे वो करना है। कुल मिला के मुझे अपने एक्ट के अंदर मुझे लोग ये ना बोलें कि यार तू तो कॉमेडियन है, मुझे लोग ये भी बोलें कि आप कॉमेडी भी अच्छी करते हो, आप इंस्पायर भी अच्छा करते हो, आप लिखते भी अच्छा हो।